मेरा नाम सुनाली है और मैं आज आपके साथ इस वीडियो में इंडिन पॉलिटिक के कुछ इंपॉर्डेट एम्सी क्यों डिसकस करने वाली हूँ mcq20 रहेंगे जिसमें हम साथ के साथ options को भी देखेंगे और जो related content होगा या related knowledge होगा उसको भी देखेंगे प्लीज वीडियो को like and share करिएगा चलिए वीडियो के साथ आगे पढ़ते हैं so first question जो है हमारा वो है the constitution assembly was established under which scheme or plan so यहां पूछ रहा है कि कौन सी scheme यह plan के under जो है वो constitution assembly को जो है established किया गया था तो answer रहेगा हमारा cabinet mission plan option b ठीक है so cabinet mission plan जो था इसके under constitution assembly को established किया गया था अब अगर इसकी थोड़ी मैं आपको history बताओं तो हुआ क्या था कि 1945 में Britain में election हुई थे और इन एक्षिन में कौन जीता था लेबर पार्टी लेबर पार्टी जब जीती तो फिर क्या हुआ कि Clement L.T. करके जो है वो sorry Clement Attlee जो है प्राइम मिनिस्टर बने और Clement Attlee जो थे इन्होंने house of common से 14 March 1946 को जो है वो एक announcement की और इसमें उन्होंने कहा कि हम जो है इंडिया को peacefully जो है transfer of power देंगे ठीक है और transfer of power जो है कौन से plan के under देंगे तो cabinet mission के under देंगे ठीक है सो मतलब की यहां उन्होंने क्या बोला कि हम जो है cabinet mission के under जो है वो लोगों को इंडिया इंडिया इंडियन्स जो है उनको पावर भी देंगे जो भी तक ब्रिटिशर के हाथ में थी और साथ मनको freedom और constitution भी देंगे ठीक है इसके साथ जो है वो next question यह भी यहां पर important है जो की ह है कि cabinet mission इंडिया को आया कब ठीक है तो 24 मार्च 1946 जो है वो हमारा जो यह cabinet mission था यह इंडिया आया था ठीक है और आया कहां पर था न्यू डली आया था ठीक है चलिए आब आगे बढ़ते है next question so next question है कि cabinet mission जो है इंडिया में इसको किसने head किया था ठीक है तो अब cabinet mission जो था इसमें basically क्या था यह तीन member committee थी ठीक है तीन member जो थे इसमें थे और यह तीन member जो थे इंडिया आया थे cabinet mission के under so यहां पर हमें question बूछ रहा है कि who was the head head कौन था इसका तो answer रहेगा C Lord Pathic Lawrence जो थे वो इस committee के head थे ठीक है और इसके साथ जो थे वो Stafford Crips और A.V. Alexander जो थे यह बाकी के दो member थे so यह तीन member जो थे basically cabinet mission में थे अगर इसको याद करना हो तो S, P, A से कर सकते हैं SPA, S से आजाएंगे हमारे Stafford Crips, A से आजाएंगे A.V. Alexander और P से आप Lord Pathic Lawrence को Pathic Lawrence से याद जख सकते हैं so इसके बाद जो हमारे next question है यहां पर हमें पूछा गया कि on which date the Constitutional Assembly was constituted, ठीक है तो अब यह तो हमें पता चल गए कि Cabinet Mission जो प्लान था इसके अंडर हमारी Constitutional Assembly को constitute करने की बात की गई थी और इसके अंडर ही बनी थी यह जो थी ना इसने basically framework प्रोवाइड किया थे कैसे Constitutional Assembly हम बनाएंगे ठीक है अब यहां पर पूछे कि कौन सी डेट को यह बनी थी तो कौन सी डेट को बनी थी 6 December 1946 ठीक है यह वो डेट थी जिस दिन हमारी Constitutional Assembly जो है उसका formation हुआ था अब यहां पर क्या बोल रहा है देखो हुआ क्या था जिब Constitutional Assembly हमारी बनी जो हमने भी डेट देखी 6 December उस टाइम क्या हुआ था यहां पर थी 389 मेंबर्स ठीक है अब इन 389 मेंबर्स में क्या क्या था 93 जो थे वो कहां से थे वो थे प्रिंसली स्टेट से पी एस लिखरियों में और बाकी जो थे वो कौन थे 296 क्या थे ब्रिटिश इंडिया ठीक है ब्रिटिश इंडिया से थे ठीक है मतलब प्रिंसली स्टेट और ब्रिटिश इंडिया से टोटल जो थे यह कितने थे हमारे 389 ठीक है लेकिन बाद में क्या हुआ जैसे कि हमें पता है बाद में क्या हुआ कि कि पहले तो इंडिया जो था वो अकेला इंडिया था ठीक है लेकिन बाद में जब उसमें से पाकिस्तान निकला और फिर वो रिएसेंबल हुआ दो बारा बना तो उस ताइम पे कितने मेंबर जो थे वो की ऊवभी सी पहले जो मेंमबर थे वो और रचलर से पाकिस्टान जो थे वुछ आऔर पाकिस्तान जाने के बाद अब यह पूच रहा है कि तने टोटल मेंबर थे और कितने इसमेंबर क्यों जो और बचोपशन मेंबर थे हैं कितनी च्यूर्ज पच्झी थे और देAg फॉर्मेशन की हमने बात कर दी कब हुआ 6 डिसमबर ठीक है अब 6 डिसमबर को जो इसेंबली बन की यहां पर पूछ रहे कि पहली मीटिंग कब हुई तो option d answer रहेगा 9 डिसमबर 1946 को जो है वो first meeting हुई थी ठीक है अब अगर आपसे question किया जाए कि last meeting कब हुई तो last meeting थी वो रही 24 जैनवरी 1950 ठीक है यहां पर जो है यह last session रहा था constitution assembly की meetings का question अब हमारा कि how many meetings were held for the making of Indian constitution की Indian constitution को बनने के लिए total कितनी meetings हुई थी तो answer रहेगा हमारा 11 ठीक है और 11 meetings को complete करने के लिए कितने days लगे थे तो हमारा answer होगा 165 days in total ठीक है meetings भी बोल सकते हैं या sessions भी बोल सकते हैं इसको ठीक है next question जो है हमारा वो है कि who was the constitutional advisor to constitution assembly के constitutional advisor कौन थे constitution assembly में ठीक है तो answer हमारा रहेगा B मतलब की B.N. Rao ठीक है B.N. Rao जी थे हमारे constitutional advisor in the constitutional assembly ठीक है इसके बाद अगर हम बात करने डॉक्टर के मुंशी कौन थे तो डॉक्टर क मुंशी जो थे ना कि working committee के chairman थे ठीक है he is the chairman of working committee और इसके साथ साथ जो थे इन्हों यह जो थे पार्ट थे drafting advisory और सब committee fundamental rights ठीक है मतले यह तीन चर कमेटी जो थी उनके पार्ट थे लेकिन chairman किसके थे सिर्फ उसे working committee के इसके बाद अगर हम बात करें MC सतलवाद option C की तो MC सतलव मतलब इंडिया के पहले attorney general और सबसे जाद समय के लिए सर्व करने वाले attorney general कौन है MC सतलवे ठीक है option D की बात करें तो यह कौन थे dr. सजेदा नंसिना जो थे he is the oldest member जितने यह member थे उसमें से यह oldest member थे constitutional assembly में और साथ में he is also temporary president ठीक है तो अगर question आए कि temporary president कौन थे constitutional assembly में तो वो थे हमारे dr. सचिदानन सनहा ठीक है इसके साथ next question पे चलते है next question है who was the chairman of the drafting committee of Indian constitution बहुत important question है तो इसका answer हमारा क्या रहेगा option D Dr. B. R. Ambedkar and he is also known as father of Indian constitution ठीक है Indian constitution के father भी किसको कहा जाता है Dr. B. R. Ambedkar मतलब Dr. Bheem Rao Ambedkar ठीक है next question है who was the president of constitution assembly तो constitution assembly के president कौन थे ठीक है answer हमारा रहेगा Dr. Rajendra Prasad Dr. Rajendra Prasad constitutional assembly के भी president थे और इंडिया के first president भी थे तो बतलब यहां से हम याद रख सकते हैं कि first president भी थे और साथ में constitution assembly के भी president Rajendra Prasad ही थे ठीक है next question पर आते है next question है the demand for the constitution assembly was put forward by INC in 1936 at ठीक है इसका मतलब के INC जो है नहीं यहां लिखा उसका मतलब है Indian national congress ठीक है जहां पर रखी थी कौन सी meeting थी कहां पर वो meeting हुई थी जहां पर constitutional assembly की मांग जो है formally officially international congress के दौरा जो है वो रखी गई थी तो कौन सी जगह थी option C लखनौ लखनौ में meeting हुई थी जहां पर इंडियनाशनल कॉंग्रस ने इस प्रस्ताव को रखा था अब रखा किसके दौरा गया था तो पंडित जवाहर लाल नहरू ठीक है who is the first prime minister of India also ठीक है तो उनके दौरा जो है वो इस proposal को रखा गया था लखनौ में in 1936 next question है how long did the constitution assembly take to finally pass the constitution तो कहता है कि कितना time जो है वो approximately लगा था constitutional assembly को constitution को pass करने में ठीक है approximately बताने तो यहां पर options आप देख लीजिए answer हमारा रहेगा d ठीक है about three years ठीक है three years मतलब कि approximately three years बात की है कब से 9 December 1946 कौन सी डेट है first meeting यहीं पर आपको याद हो जाएंगी सारी चीज़ें क्योंकि यहीं पर में बता रहे हूं बार बार रपीट कर रहे हूं कि first meeting कब हुई थी नाइन डिसेंबर को ही थी तो मतलब नाइन डिसेंबर से लेकर हम गिने तो तब से तीन एर थे approximately तीन एर क्यों बोड़ रहे है क्यों कि हमें पता यह शायद mostly को पता होगा कितना टाइम लगा था तू एर्स 11 मन्थ एंड एटीन डेस ठीक है दो वर्ष ग्यारा महीने अठारा दिन ठीक है तो अल्मोस्ट कितना हो गया थीन एर जी होई obviously अब next question आता है the most profound influence on drafting of Indian constitution exercised यहां पर question क्या पूछ रहे है कि Indian constitution की drafting जब हुई थी drafting मतलब जब उसको बना रहे थे उसको लिक रहे थे तो किस चीज का निक्ची जब ऑप्शन दिये गए है इसमें से किस चीज का सबसे ज़ादा influence था मतलब सबसे ज़ादा प्रभाव किसका था ठीक है इसके बाद next question है हमारा who was the chairman of committee on fundamental and minority rights ठीक है तो कह रहा कि fundamental and minority rights जो थे इसकी committee के chairman कौन थे तो सरदार वल्लब भाई पतेल ठीक है यह जो थे हमारे chairman थे इस committee के इसके बाद हमारा next question है when was the national flag adopted by constitution assembly मतलब कि constitution assembly जो है उसने national flag को as a national flag कब adopt किया तो date रहेगी हमारी July 22, 1947 यह वो date थी जिस दिन जो है national flag को adopt किया गया था जिक है बाद किसके दोरा constitution assembly के दोरा यह important है जिक है अब हमारा next question है इसमें हमें क्या पूछे कि when the people of India adopted, enacted and gave themselves Indian constitution ठीक है अब अगर आपने कभी preamble रिखा होगा ठीक है preamble पढ़ा होगा तो preamble के end में एक लाइन आती है और इसमें क्या है कि we the people of India adopt, enact and gave themselves the Indian constitution ठीक है मतलब कि इस question में हमसे क्या पूछ रहा है इस question में हमसे पूछ रहा है कि कौन सव दिन था जिस दिन constitution को pass किया गया था या फिर adopt किया गया था ठीक है दोनों ही question सेम है तो यहाँ पर answer क्या आएगा answer आएगा 26 January 1949 ठीक है इस दिन को जो है constitution complete बनके त्यार हो गया था पास भी हो गया था ठीक है और बस बात किया थी कि उसको completely apply नहीं किया था कुछ provisions जो है some provisions जो थी वो apply कर दी गई थी कौन सी की थी वो भी हम आगे देखेंगे ठीक है लेकिन इसको totally apply नहीं किया गया था अब बात करें कब totally apply हुआ ठीक है implement कब से हुआ या अगर हमें पूछ लिया जाए कि Indian constitution की commencement date क्या है enforcement date क्या है वो आजाएगी 26 January 1950 ठीक है जिसको हम कैसे मनाते है as a republic day भी मनाते है तो इस दिन जो था वो हमारा constitution को जो है इस से भी मनाया जाता है ठीक है इस दिन को अब एक और question जो arise होता है यहाँ पे वो यह भी है जो मैं आपको बताना चाहूँ कि 26 January 1950 date ही क्यों चूज की क्योंकि बन तो गया था 26 November को तो फिर क्या ज़रूर थी दो महीना वेट करने की तो बेसिकली क्या था कि 26 January 1930 को जो है वो पून स्वराज दिवस मनाया जाता है ठीक है और पून स्वराज दिवस इस date को क्यों मनाया था क्योंकि इस टाइम पहली बार बात हुई थी पून स्वराज को लेने की तो इस दिन को फिर पून स्वराज दिवस कि दर हमनाते थे तो इसलिए जब बात आई कि हम Constitution को अब implement करने वाले हैं तो Constitution को implement करने का मतलब ही था कि अब हमें पून स्वराज मिलने वाला है तो इसलिए उन्होंने date किया चूज की 26 January चूज की इसके बाद हमारा नेक्स क्वेशिन है कि which of the following constitutional provisions came in force from 26 November 1949 यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन सी नीचे दी गई provisions में से कौन सी वो provisions है जो कि 26 November 1949 से ही implement होना start हो गई थी ठेक है force में आगई थी force का मतलब क्या होता है कि उनको लागू कर दिया गया था वो use में आ गई थी लोगों के थीक है तो इसका answer जो है मैंने अभी आपको बता है कि कुछ provisions जो थी उनको implement कर दिया गया था और कुछ को बाद में किया कब कि अबाद में 26 January को 1950 थीक है लेकिन जो provisions पहले ही लागू कर दिया थी वो कौन सी थी तो यहाँ पे जो है basically answer रहेगा हमारे D ठीक है यह तीनों ही जो थी उनको implement कर दिया था पहली कौन सी citizenship से related election से related और provisional parliament से related ठीक है यह इन तीनों तरह की जो provisions थी constitution की इनको implement कर दिया गया था next question है हमारा on which date constitution was finally signed by member of constitution assembly ठीक है तो यहाँ पे जो हमारा question है यह हमें पूछ रहेगी कौन सी date को जो है वो finally constitution assembly ने जो है वो constitution को sign किया था कौन सी date थी तो मैंने आपको पीछे भी बताई थी यह date 24 January 1950 ठीक है 24 January 1950 को मैंने आपको क्या बताया था कि इस दिन last session हुआ था तो जिस दिन last session हुआ था उसी दिन जो है वो constitution assembly के members ने constitution को sign ही था ठीक है अब बात रही कितने members ने sign किया था 284 members ने sign किया था ठीक है और एक और question जो है कि constitution के कितने pages थे उस time पे तो कितने थे इंडियन Constitution इस रिटन अन रिटन बेस्ट औन डिक्टेटर्शिप यह स्मॉलेस्ट इस चारों में से एक उप्षिन हमने जूस करना तो अंसर रहेगा रिटन इंडियन Constitution जो है वह एक तो रिटन है ठीक है पूरी दुनिया में सबसे लंबा Constitution हमारा Constitution है यह इसकी विशिष्टाओं में भी आता है इसके बाद next question है हमारा कि the idea to have a Constitution Assembly was given for the first time by ठीक है कि यह जो idea था वैसे तो हमने क्या पढ़ा कि भई 1936 में जो है sorry 1936 जो था उसमें इंडिनाशनल कॉंग्रस ने पहली बार बोला कि हमें Constitutional Assembly चाहिए 1946 में cabinet mission आया जिसके दोरा इसका process start हुआ लेकिन question यह है कि भई यहां पर इस question में क्या पूच रहे है कि पहली बार Constitution Assembly बनाने का idea किस ने दिया था किस ने पहली बार इस जिसके बार में बात की तो वो बात की थी M.N. Roy ने ठीक है और इन्हों ने बात की थी इसके बार में 1934 म और यहां से हमारी शुरुआत होती है Constitution की या Constitution Assembly की ठीक है इसके बार next question है हमारा who proposed the preamble before the drafting committee of Constitution ठीक है इसमें क्या पूच रहे है हम से यहां पूच रहे है कि कौन वो व्यक्ति थे जिन्होंने preamble preamble जो है उसको Constitution के drafting committee के पास जो है प्रपोस किया था ठीक है तो कौन थे व प्रियंबल को हम Hindi में प्रस्तावना भी कहते है ठीक है प्रियंबल का मतलब क्या होता है प्रियंबल का मतलब होता है कि अगर जैसे पूरी Constitution बना दिया उन्होंने तो preamble जो है वो एक छोटा सा पेज है जो बता रहा है कि इस Constitution में हम किस किस चीज के बात कर रहे है ठीक है ज जिवारलाल नेरुजी थे उन्होंने प्रियंबल को प्रियंबल को प्रपोस किया था ठीक है So thank you for watching आज के लिए इतना ही 20 questions जीए जो हम discuss करेंगे और बाकी की question हम आने वाली वीडियो में देखते रहेंगे Please like and share केज़ेगा और अगर कोई भी doubt होगा तो उसके लिए आप comment section में जो है वो comment कर सकते है Thank you so much, have a good day